नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका मित्र सर्वमित्र और The Masla में मसला यह है कि हरियाणा सरकार डरी हुई है। डरी हुई नहीं, मतलब बहुत ज्यादा डर है उनको। डर किस बात का है ये आपके साथ चर्चा करने वाले हैं। डर है अब 26 जनवरी का कि 26 जनवरी गणतंत्र दिवस अच्छे से पूरा हो जाए, कहीं उसमें कोई गड़बड़ ना हो जाए। और इसका डर केंद्र की सरकार को भी है और इसी वजह से केंद्र के होम मिनिस्टर अमित शाह ने कल हरियाणा सरकार को बुलाया था। आपने देखा होगा, मुख्यमंत्री वहां पर पहुंचे, डिप्टी सीएम वहां पर पहुंचे, दोनों पार्टियों के प्रदेश अध्यक्ष वहां पर पहुंचे। अमित शाह ने उनके साथ बातचीत की। एक तो 26 जनवरी का डर है, दूसरा सरकार जाने का डर। सरकार जाने का डर प्रदेश सरकार को कम है, केंद्र की सरकार को ज्यादा, इस वजह से भी इनको बुलाया गया। दो बातों को लेकर कि क्या सरकार सही है, कहीं कोई खतरा तो नहीं, और दूसरा 26 तारीख को सही तरीके से मामला जो है वो पूरा हो जाए। दोस्तों, अब वहां होम मिनिस्टर अमित शाह के पास जाने से पहले हरियाणा के मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर ने यह तसल्ली की कि भाई कोई जाने वाला तो नहीं है, मतलब जेजेपी तो साथ है ही, क्योंकि dushyant chautala कई बार बोल चुके हैं। निर्दलियों के साथ मुख्यमंत्री साहब ने लंच किया। निर्दलियों के साथ एक दिन पहले ही मंत्री रणजीत चौटाला की कोठी पर लंच किया गया, बातचीत की गई, उनसे पूछा गया कि भाई आप कोई गड़बड़ी तो नहीं करने वाले हैं, आप सरकार के साथ ही है ना, कोई if and but है तो आप बता दीजिए। उस मीटिंग के बाद सभी निर्दलीय मीडिया को बोलते हैं आके कि भाई सब ठीक है, सरकार को कोई खतरा नहीं है, सरकार बड़ी मजबूती के साथ अगले 4 साल चलेगी। तो ये हुआ है उस मीटिंग में, यानी मुख्यमंत्री ने तसल्ली कर ली कि निर्दलीय जो बचे हुए हैं वो भी सरकार के साथ हैं, वो बोल चुके हैं, और जेजेपी तो साथ में है ही, इसलिए सरकार को कोई खतरा नहीं है। तो अमित शाह के सामने ये हम बोल सकते हैं। तो अमित शाह, क्योंकि कई सारी रिपोर्ट्स पिछले कई दिनों से चल रही हैं, हो सकता है कोई इंटेलिजेंस रिपोर्ट भी ऊपर पहुंची हो कि ऐसा कुछ हरियाणा में हो रहा है। आपने देखा कुछ दिन पहले जो मुख्यमंत्री का बहुत बड़ा वहां पर आपको पता है विरोध हुआ, मुख्यमंत्री के हेलीकॉप्टर तक को उतरने नहीं दिया करनाल के गांव में, उसकी रिपोर्ट भी ऊपर पहुंची, नेशनल मीडिया में भी वो चला था। इन सब बातों को देखते हुए कहीं ना कहीं अमित शाह को भी लग रहा था कहीं कोई खतरा तो नहीं है हरियाणा की सरकार को, जो गठबंधन की सरकार है, तो इस पर भी वो तसल्ली करना चाहते थे। तो वहां पर यह तसल्ली वहां पर दिलवाई गई है मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर की ओर से, डिप्टी सीएम dushyant chautala की ओर से कि भाई सरकार को कोई खतरा नहीं है, ये सिर्फ अटकलें हैं, जेजेपी भी साथ में है और निर्दलीय भी साथ में है, ये वहां पर आश्वस्त किया गया है। दूसरी बात 26 जनवरी की, उसको लेकर भी, क्योंकि अमित शाह होम मिनिस्टर हैं, पुलिस का सारा महकमा उनके पास वहां पर, और यहां पर बुलाया गया और पूछा गया कि भाई 26 जनवरी को क्या है, तो उसके लिए भी हरियाणा सरकार ने आश्वस्त किया है। हालांकि बयान वो देते हैं कि सब कुछ ठीक ठाक है, लेकिन 26 जनवरी को लेकर अभी भी सरकार डरी हुई है, सरकार के अंदर बहुत सारा डर है, कहीं 26 जनवरी को जो किसानों ने ऐलान कर रखा है ट्रैक्टर परेड का, ट्रैक्टर मार्च का, कहीं उस दिन गड़बड़ ना हो। जिला लेवल पर, ब्लॉक लेवल पर या कुछ भी कहीं कोई भी ऐसा वाक्य ना हो जिसका सरकार पर सीधा सीधा आरोप आए, यानी सरकार की बदनामी हो। इस वजह से सरकार जो है डरी हुई है। बेशक वहां उन्होंने कहा कि सब कुछ ठीक अच्छे से हो जाएगा, सुप्रीम कोर्ट में फैसला आया है, कमेटी बनाई गई है, मामला जल्द सुलझ जाएगा, मुख्यमंत्री ने भी कहा कि जल्द ही आंदोलन खत्म हो जाएगा, लेकिन अंदर से सरकार जो है वो डरी हुई है कि कहीं 26 तारीख को कोई गड़बड़ ना हो जाए, क्योंकि उसका ट्रेलर किसानों ने कुछ दिन पहले दिखाया था। मुख्यमंत्री का जहां प्रोग्राम था करनाल में, हेलीकॉप्टर को नहीं उतरने दिया था, हेलीको, हेलीपैड को भी उखाड़ दिया था। सो दोस्तों, ये है मसला जो हरियाणा में किसान आंदोलन के साथ साथ सरकार के ऊपर खतरा जो है वो मंडरा रहा है। इस बात को लेकर अमित शाह ने वहां पर बुलाया था। देखना होगा आगे क्या कुछ होता है, क्या निकलता है। लेकिन कुल मिलाकर जो निर्दलीय थे उनके कुछ बयान इधर उधर आ रहे थे, तो निर्दलीय भी सरकार के साथ अब दिखाई दे रहे हैं। बेशक किसानों ने प्रेशर सभी पर बनाया हुआ है, चाहे निर्दलीय हैं, जेजेपी के लोग हैं कि आप किसानों के साथ हैं या सरकार के साथ हैं, तो निर्दलियों ने बोला कि वो सरकार के साथ खड़े हैं, सरकार चलेगी। खैर, इस पर अब आपकी राय क्या है? ये जो सरकार का डर है 26 जनवरी को लेकर, या जो अटकलें कह रहे हैं, सरकार कह रही है कि अटकलें हैं सरकार गिरने की, ऐसी कोई बात नहीं है, इस पर भी आपकी राय क्या है? आप जरूर बताइएगा हमें कमेंट के माध्यम से। और वहीं इस वीडियो को आपने शेयर भी करना है ज्यादा से ज्यादा, किसान आंदोलन की हर अपडेट आप तक पहुंचे, सो इसलिए आपने The Masla को सब्सक्राइब, लाइक, फॉलो जरूर करना है। धन्यवाद, नमस्कार।